हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है राजन कुमार एंड आप देख रहे हैं Rajan academy of education. Students, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर सेवन, परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन, Class 11th का है ये, ठीक है, और ये Physical Education सब्जेक्ट है। तो चलिए इसका जो पहला एमसीक्यू है वो देख लेते हैं। डैश एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा विभिन्न मानक परीक्षणों की सहायता से प्रदर्शन के स्तर, फिटनेस, ज्ञान, व्यक्तित्व और कौशल का निर्धारण किया जाता है। यानी कि एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा विभिन्न मानक परीक्षणों की सहायता से प्रदर्शन के स्तर, ठीक है, फिटनेस और ज्ञान का स्तर, व्यक्तित्व का स्तर और कौशल का स्तर का निर्धारण किया जाता है। तो इस प्रक्रिया को कहते क्या है? इस प्रक्रिया को कहते हैं मापन। तो जो हमारा बी ऑप्शन है वो सही उत्तर है, मापन। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं प्रश्न दो की। प्रश्न दो में कह रहे हैं डैश किसी के ज्ञान और कौशल को मापने के लिए आयोजित किया जाता है। यानी कि यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है सी ऑप्शन। सी ऑप्शन में कह रहे हैं परि-, सी ऑप्शन में बोल रहे हैं परीक्षण। तो ये जो है क्वेश्चन नंबर टू, इसका सही उत्तर है परीक्षण। ठीक है, तो परीक्षण किसी के ज्ञान और कौशल को मापने के लिए आयोजित किया जाता है। अब हम बढ़ते हैं प्रश्न तीन की तरफ। प्रश्न तीन में क्या कह रहे हैं देख लेते हैं। प्रश्न तीन में कह रहे हैं डैश का अर्थ है एकत्रित जानकारी का कुछ मानक के साथ विश्लेषण करना। यानी कि जो जानकारी हमारे पास है, इले-, अ, एकत्रित की गई जो जानकारी हमारे पास, ठीक है, उस जानकारी का कुछ मानक के, कुछ स्टैंडर्ड के, ठीक है, कुछ स्टैंडर्ड्स के साथ विश्लेषण करना। ठीक है, तो ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? ये प्रक्रिया कहलाती है मूल्यांकन। ठीक है, क्या कहलाती है? मूल्यांकन। ठीक, अब हम बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथे प्रश्न में कह रहे हैं बीएमआई का फुल फॉर्म क्या है? तो बीएमआई का जो फुल फॉर्म है वो है बॉडी मास इंडेक्स। ठीक है, बॉडी मास इंडेक्स, बीएमआई का फुल फॉर्म है बॉडी मास इंडेक्स। ठीक है, तो बी ऑप्शन जो है वो सही उत्तर है। अब हम बात कर लेते हैं प्रश्न संख्या पांच। तो इसमें कह रहे हैं एक अच्छा बॉडी मास इंडेक्स होना चाहिए कितने से कितने के बीच। ठीक है, प्रिंटिंग, अ, हो नहीं पाई आज सही से, तो मैंने इसमें हाथों से लिख दिया है अपनी हैंड राइटिंग में। ठीक है, तो देखिए जो बी ऑप्शन आप देख रहे हैं यहाँ पर 18.5 से लेके 24.9 तक का जो बॉडी मास इंडेक्स होता है, ठीक है, वो एक अच्छा बॉडी मास इंडेक्स माना जाता है। ठीक है, तो B is the right answer. अब हम बात कर लेते हैं प्रश्न संख्या 6 की। प्रश्न संख्या, अ, संख्या 6 में कह रहे हैं डैश बीएमआई ओबेसिटी 1 की भार स्थिति के अंतर्गत आता है। यानी कि जो वेट स्टेटस बीएमआई का है, जो बीएमआई ओबेसिटी 1, इसका मतलब क्या है? यानी कि अगर बीएमआई ओबेसिटी 1 है, ठीक है, जैसे एक होता है नॉर्मल वेट, ठीक है, एक होता है अंडर वेट, तो ऐसे ही होता है एक ओवरवेट और एक होता है ओबेसिटी 1, ओबेसिटी 2, इस तरीके से। तो जो बीएमआई ओबेसिटी 1 है वो किस भार स्थिति यानी कि किस वेट स्टेटस में आता है? तो भाई वो आता है, देखो यहाँ पे 30.0 से 34.9 के बीच में, यानी कि अगर 30.0 से 34.9 बीएमआई है किसी का तो वो ओबेसिटी वन की भार स्थिति के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेजरमेंट यहाँ पे है, ए ऑप्शन सही उत्तर है। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया। तो चलिए अब बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवें प्रश्न में आप देख सकते हैं, कह रहे हैं ये कि 18.5 बीएमआई से कम वजन की स्थिति की किसके अंतर्गत आती है, यानी कि किसी का बीएमआई जो है 18.5 से कम है तो वो कौन सी कैटेगरी में आता है, कौन सी वेट कैटेगरी होती है। ठीक है, तो हम कहते हैं उसको अंडरवेट। ठीक है, क्या कहते हैं उसको? अंडरवेट, यदि 18.5 बीएमआई से कम है। ठीक है, यानी कि किसी का बीएमआई 18.5 से कम है तो वो अंडरवेट कैटेगरी में आता है। तो ये जो बी ऑप्शन है वो सही उत्तर है। नेक्स्ट हमारे पास जो क्वेश्चन है वो है एट। तो इसमें कह रहे हैं खाली स्थान दिया है और लिखा है कि गणना कमर के माप को हिप माप से विभाजित करके की जाती है, यानी कि किसकी गणना कमर के माप को हिप माप से विभाजित करके की जाती है। तो इसको हम कहते हैं वेस्ट हिप रेशियो, यानी कि जो वेस्ट और हिप का रेशियो होता है उसको हम कहते हैं वेस्ट हिप रेशियो। तो ये जो आठवां प्रश्न है, ठीक है, इसमें आएगा वेस्ट हिप रेशियो की गणना कमर के माप को हिप के माप से विभाजित करके की जाती है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं प्रश्न संख्या नौ की। प्रश्न संख्या नौ में कह रहे हैं बीएमआई डैश द्वारा विकसित किया गया था। ये बीएमआई जो है वो किसके द्वारा विकसित किया गया? तो जो सही उत्तर है वो है अडॉल्फ क्वेटलेट। ठीक है, तो जो सही उत्तर है वो है अडॉल्फ क्वेटलेट। अब हम बात कर लेते हैं दसवें प्रश्न की। दसवें प्रश्न में क्या कह रहे हैं? दसवें प्रश्न में कह रहे हैं महिलाओं के लिए स्वास्थ्य जोखिम कम है यदि कमर कूल्हे का अनुपात 0.80 या इससे कम है, यानी कि जो वेस्ट हिप रेशियो है, ठीक है, यानी कि जो कमर कूल्हे का अनुपात जो है वो 0.80 या इससे कम है तो महिलाओं के लिए स्वास्थ्य जोखिम कम है। ठीक है, तो ये मैंने ऑलरेडी आपको आंसर क्वेश्चन में ही बता दिया है, तो ए ऑप्शन में भी यही लिखा हुआ है। ठीक है, तो हम यही ऑप्शन लगा देंगे, तो 0.80 या, या फिर कम, ठीक है, इससे कम। तो स्टूडेंट्स आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए, और आप लोग इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाए रखें। Thank you so much for watching this video completely and please subscribe the channel. Thank you.